परासिया पुलिस ने महज तीन घंटे में अंधे हत्याकांड का खुलासा कर नया कीर्तिमान रच दिया है। वहीं हत्यारे युवक को भी गिरफ्तार किया गया। जानकारी के अनुसार बीती रात करीब तीन बजे के दौरान पुलिस को सूचना मिली कि ग्राम डुंगरिया चौकी न्यूटन को मृतक विशाल डेहरिया, पिता शंकरलाल डेहरिया 26 साल निवासी डुंगरिया की किसी अज्ञात व्यक्ति ने धारदार हथियार से चोट पहुंचाकर हत्या कर दी है।
सूचना पर तत्काल थाना प्रभारी सुमेर सिंह जगीत अपने स्टाफ सहित मौके पर पहुँचे, जाकर देखा कि मृतक विशाल डहेरिया के गले और सिर में गंभीर धारदार हथियार की चोट होने व अत्याधिक रक्त बहने से उसकी मृत्यु हो गई है। प्रथम दृष्टता देखने से यह स्पष्ट हुआ कि अज्ञात व्यक्ति ने विशाल डहेरिया और देवेंद्र डहेरिया की हत्या कर फरार हो गया है। थाना प्रभारी सुमेर सिंह जगीत ने तत्काल अपनी टीम को सक्रिय कर अज्ञात आरोपी के विषय में सूचना संकलन एकत्रित करना शुरू किया। इसी दौरान सूचना मिली कि कल रात को विशाल डहेरिया को पड़ोस में रहने वाले किशोरी विश्वकर्मा पिता किशन लाल विश्वकर्मा गाली गलौज कर रहा था। किशोरी विश्वकर्मा के विषय में जानकारी एकत्रित करने पर पता चला कि वह रात्रि से ही सकुनत से फरार है और काफी तलाश पता रहती। उपरांत यह ज्ञात हुआ कि किशोरी विश्वकर्मा रात में ही काराबोह छिंदवाड़ा चला गया है। छिंदवाड़ा में संभवित स्थानों पर पुलिस टीम द्वारा दबिश दी गई, जो किशोरी विश्वकर्मा पुलिस को देखकर भागा, जिसे पुलिस ने घेराबंदी कर पकड़ने में सफलता प्राप्त की। किशोरी विश्वकर्मा ने पूछताछ पर पहले पुलिस को गुमराह किया, जिसे पूछताछ हेतु थाना लाया गया। विवेचना में आया साक्ष्यों के आधार पर हिकमत अमली से किशोरी विश्वकर्मा से पूछताछ करने पर अंत में उसने अपना जुर्म करना स्वीकार किया। घटना करने के विषय में किशोरी विश्वकर्मा ने बताया कि आज से करीब एक साल पहले मृतक ने इसकी पत्नी के साथ अवैध संबंध बनाए थे, जिस पर से किशोरी विश्वकर्मा उससे नाराज था और उसी समय उसे ठिकाने लगाने का मन में ठान लिया था, किंतु मृतक तब से भोपाल में जाकर रहने लगा था। इस कारण से किशोरी विश्वकर्मा को उसे मारने का मौका नहीं मिल पाया। मृतक रक्षाबंधन पर भोपाल से वापस आया था, तभी से किशोरी विश्वकर्मा इसे ठिकाने लगाने की फिराक में था। कल रात को जब कोई नहीं था तब किशोरी विश्वकर्मा का विशाल ढेरिया से विवाद हुआ और इसी बीच किशोरी विश्वकर्मा ने कुल्हाड़ी से पहले इसके सिर में वार किया और जब वह गिर गया तो गर्दन में पीछे की तरह कुल्हाड़ी से वार किया। जब मृतक मर गया तो वह घर से भाग गया। किशोरी विश्वकर्मा से पूछताछ कर उससे घटना में प्रयुक्त कुल्हाड़ी व घटना के वक्त पहने गए कपड़े पुलिस द्वारा जब्त किए हैं। मृतक विशाल डेहरिया की मृत्यु के संबंध में सूचना मिलने के तीन घंटे के अंदर अज्ञात मर्डरर को ट्रेस कर आरोपी को गिरफ्तार करने में परासिया पुलिस ने सफलता प्राप्त की है, जिसे पुलिस अधीक्षक द्वारा नगद इनाम देने की घोषणा की गई है। उपरोक्त कार्रवाई में सुमेर सिंह जगह थाना प्रभारी परासिया, एएसआई ओम प्रकाश मालवीय, एएसआई बिशन सिंह रघुवंशी, रामकिरण बर्मिया, प्रधान आरक्षक वैदेही पटेल, आरक्षक विनोद बोरकर, लोकेश पटेल, साइबर सेल आरक्षक आदित्य रघुवंशी का महत्वपूर्ण योगदान रहा। बीसीएन न्यूज के लिए छिंदवाड़ा से चंद्रशेखर शुक्रवार की रिपोर्ट।